दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग famous Elizabethan poet Edmund Spenser की लिखी एक फेमस पोएम पढ़ेंगे जिसका नाम है Faerie Queene. इस वीडियो में हम लोग बुक फर्स्ट को ढंग से डिस्कस करेंगे, लेकिन लाइन बाय लाइन नहीं करेंगे। मैं आपको पूरी बुक की समरी बताऊंगा, जितने भी कैंटो हैं इसके अंदर। शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
इस पोएम को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को इसका कुछ इंट्रोडक्शन देता हूं और कुछ की फैक्ट्स क्लियर कर देता हूं, जिसके बाद हमें पोएम आसानी से समझ में आएगी। और एक बात बता देता हूं दोस्तों कि इस पोएम का हम टेक्स्ट नहीं पढ़ेंगे बल्कि स्टोरी डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। दोस्तों एक बात आपने गौर की होगी कि कोई भी Faerie Queene पढ़ाएगा तो सबसे पहले मुंह में से उसकी एक ही चीज़ निकलेगी कि ये पोएम एक एलेगरी है। एलेगरी का मतलब मैंने आपको पहले ही बताया है, रूपक। इस पोएम में एक फेयरी लैंड के बारे में बताया गया है जो असल में इंग्लैंड है। और तो और इस पोएम का ये जो टाइटल कैरेक्टर है the Faerie Queene, ये नाम दोस्तों क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट को रिप्रेजेंट करता है। और भी इस पोएम में बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं जो एलेगरी की तरह यूज हुए हैं। अब दोस्तों मैं इस पोएम के कुछ की फैक्ट्स क्लियर कर देता हूं। दोस्तों ये इंग्लिश लैंग्वेज में लिखी हुई सबसे लंबी पोएम्स में से एक है, यानी कि एक एपिक पोएम है। दूसरा, इस पोएम को छह बुक्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट टाइम 1590 में जब इसको पब्लिश करवाया गया तब इसमें तीन ही बुक्स थी, और फिर 1596 में इसे रिपब्लिश करवाया गया तब इसमें छह बुक्स थी। और बहुत ही गजब की फॉर्म में इसको Edmund Spenser ने लिखा है। स्पेंसेरियन स्टेंजा का नाम आपने सुना होगा, मैंने कई बार पहले भी डिस्कस किया है स्पेंसेरियन स्टेंजा के बारे में। इसको दोस्तों स्पेंसर ने, Edmund Spenser ने अपनी इसी पोएम Faerie Queene के अंदर ही इन्वेंट किया था। ये सब तो हो गए इस पोएम के की फैक्ट्स। अब हम लोग पोएम के कैंटो फर्स्ट और कैंटो सेकंड को डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों इस बुक फर्स्ट में एक नाइट ऑफ हॉलीनेस की स्टोरी बताई गई है। इस नाइट का नाम है the red cross night. ये रेड क्रॉस नाइट इसका नाम क्यों पड़ा? क्योंकि इसकी शील्ड पर एक ब्लड से क्रॉस बना हुआ है। शील्ड का मतलब जो डिफेंड करने के लिए सिपाही अपने हाथ में जो ढाल रखते हैं उसको शील्ड बोलते हैं, तो उस पर रेड कलर का क्रॉस बना हुआ है, तो इसका नाम है रेड क्रॉस नाइट। इसको इसकी क्वीन मतलब Faerie Queene ने, जिसका नाम है ग्लोरियाना, उसने एक टास्क दिया है इस रेड क्रॉस नाइट को कि इसको एक खतरनाक ड्रैगन के साथ लड़ना पड़ेगा। दोस्तों ये ग्लोरियाना जो है मतलब Faerie Queene, ये फेयरी लैंड की ग्रेटेस्ट क्वीन है। तो इस बुक फर्स्ट का हीरो जो है वो रेड क्रॉस नाइट है। तो हमारा रेड क्रॉस नाइट एक लेडी के साथ में और एक बोने से सर्वेंट के साथ में ट्रैवल कर रहा है। इसके साथ में ये जो लेडी है ये एक ब्यूटीफुल यंग और इनोसेंट लेडी है, इसका नाम हमें आगे पता चलेगा। तो ये तीनों ट्रैवल कर रहे हैं। फिर अचानक से ये जब ट्रैवल कर रहे थे तो एक तूफान आया और ये लोग जंगल में भटक गए। और आसमान जब साफ हुआ तो ये तीनों एक गुफा के पास पहुंच गए, एक केव। गुफा का मतलब केव। अब इस लड़की ने पहचान लिया कि ये जो गुफा है जहां पे ये लोग पहुंचे हैं ये एरर की गुफा है। एरर एक बीस्ट है। तो इसने रेड क्रॉस को वार्निंग दी, लेकिन वार्निंग मिलने के बावजूद भी रेड क्रॉस उस गुफा में एंटर कर गया। फिर उसी खतरनाक बीस्ट एरर ने इस पर हमला किया और उस बीस्ट ने इसे रेड क्रॉस को अपनी पूंछ में लपेट लिया। लेकिन रेड क्रॉस ने उससे लड़ाई की, उसका गला दबा लिया और उसका सर काट दिया और उस बीस्ट को मारकर ये लोग जीत गए।
और उस बीस्ट की गुफा को छोड़ करके ये तीनों आगे चल दिए अपना सही रास्ता खोजने। अब सूरज ढल रहा था, रात हो रही थी। फिर ये लोग एक बूढ़े हर्मिट से मिले। बूढ़ा हर्मिट मतलब दोस्तों, हर्मिट का मतलब होता है एक साधु, तपस्वी टाइप का। तो ये एक बूढ़े हर्मिट से मिले जिसने इन्हें रुकने के लिए जगह दी। अब जैसे ये लोग सो गए तो वो जो बूढ़ा हर्मिट था उसने अपना असली रूप दिखाया। एक्चुअली वो एक काला जादू करने वाला जादूगर था जिसका नाम था आर्चिमागो। इसने दो स्पिरिट्स को अपने पास बुलाया, दो स्पिरिट्स को बुलाया। अब रेड क्रॉस के लिए प्रॉब्लम होने वाली है, जिसमें से एक स्पिरिट ने क्या किया, इसके पास में जो लड़की थी, रेड क्रॉस के साथ में जो लड़की थी, उस लड़की का नाम मैं आपको अब बता रहा हूँ, ऊना नाम था उस लड़की का। तो उसका भेस बदल लिया उस स्पिरिट ने और उसकी शेप लेकर के रेड क्रॉस के पास में लेट गई। उन स्पिरिट्स ने दोस्तों रेड क्रॉस को लव और लस्ट के सपने दिखाए। अब जब रेड क्रॉस जागा तो उसके पास में वो स्पिरिट ऊना की शेप लेकर के सो रही थी, जैसा कि मैंने आपको बताया वो ऊना की शेप लेकर के सो रही थी, और उसने रेड क्रॉस को किस करने की कोशिश की, लेकिन रेड क्रॉस ने उसे रोक दिया और वापस सो गया। अब इस जादूगर आर्चिमागो का एक प्लान तो फेल हो गया, लेकिन इसने एक दूसरी चाल खेली। इसने वो जो ऊना बनी हुई स्पिरिट थी उसको तो एक बेड पर सुला दिया और दूसरी स्पिरिट को एक यंग मैन बना दिया। मतलब इसने उन दोनों स्पिरिट्स का भेस बदलवा कर एक साथ सुला दिया दोनों को, और फिर इसने रेड क्रॉस को उठाया और इसने रेड क्रॉस को कहा कि देखो कैसे तुम्हारी ऊना किसी दूसरे के साथ में बेड पर सो रही है। दोस्तों ऊना रेड क्रॉस की फ्यूचर वाइफ है। तो रेड क्रॉस ये देख करके गुस्सा हो गया और सुबह होते ही वो अकेला वहां से चला गया ऊना को छोड़कर वहीं पे। अब जब रियल वाली, असली वाली ऊना जब जागी तो उसने देखा कि उसका नाइट रेड क्रॉस तो चला गया है, तो उसने क्या किया, उसे ढूंढने के लिए निकल पड़ी। वहां ये आर्ची मागो बड़ा खुश हो रहा था अपनी चाल खेल करके। ये जो जादूगर है आर्ची मागो, इसने क्या किया, रेड क्रॉस का भेस बदला और ये भी ऊना के पीछे चल दिया। अब दोस्तों रेड क्रॉस, असली वाला रेड क्रॉस, वो जंगल में चल रहा था, मतलब कि अपना रास्ता ढूंढ रहा था। तभी ये एक दूसरे नाइट से मिला, मतलब दूसरे नाइट से मिला जिसका नाम था सेंसफॉय, जो एक लेडी के साथ था। उसने हमारे हीरो रेड क्रॉस को ललकारा और इन दोनों में लड़ाई हुई। इस नाइट सेंसफॉय और रेड क्रॉस में लड़ाई हुई, लेकिन हमारे हीरो रेड क्रॉस को उसकी रेड क्रॉस शील्ड ने बचा लिया और इवेंचुअली उसने उस नाइट सेंसफॉय को मार दिया और वो जो लेडी उसके साथ में थी उसको अपने साथ ले लिया इस रेड क्रॉस ने। उस लेडी का नाम था फाइडेसा और इस लड़की ने रेड क्रॉस को बताया, इस फाइडेसा ने रेड क्रॉस को बताया कि ये एम्परर ऑफ वेस्ट की बेटी है। अब क्योंकि रेड क्रॉस उसकी ब्यूटी की तरफ अट्रैक्ट हो गया था तो रेड क्रॉस ने इस लेडी से वादा किया कि ये इसे प्रोटेक्ट करेगा। तो अब रेड क्रॉस और वो लेडी दोनों साथ में सफर करने लगे। तो गर्मी बहुत बढ़ रही थी, सूरज तप रहा था, तो ये दोनों जाकर के एक पेड़ की छांव के नीचे बैठ गए। रेड क्रॉस एक पेड़ से टहनियां तोड़ने लगा, लेकिन वो ये देख करके शौक हो गया कि उस पेड़ की टहनियां तोड़ने पर उस पेड़ से खून निकल रहा था और एक रोने की सी आवाज आने लगी। वो पेड़ रेड क्रॉस से बात करने लगा, अपनी कहानी रेड क्रॉस को सुनाने लगा कि वो पेड़ कभी एक आदमी था जिसका नाम था फ्रेडू बायो। दोस्तों प्रोनाउंस अगर ढंग से नहीं हुआ हो तो I am sorry. तो ये नाम था उस आदमी का और इस पेड़ की कभी एक बहुत ही खूबसूरत लेडी थी जिसका नाम था फ्रेयलिसा, जो कि अभी उसके पास में एक पेड़ बनी हुई है। मतलब पास में जो उसके पेड़ है वो वही उसकी लेडी फ्रेयलिसा है। तो ये दोनों लवर्स पेड़ कैसे बन गए? क्योंकि दोस्तों इसने एक बार एक नाइट को लड़ाई में हराया, ठीक वैसे ही जैसे हमारे हीरो रेड क्रॉस ने हराया, और इसको भी एक लेडी मिली और वो लेडी एक विच में बदल गई जिसका नाम था ड्यूएसा। वो विच इस फ्रेडुबायो को पाना चाहती थी, इसलिए उसने इसकी मिस्ट्रेस को, मतलब इसको एक पेड़ बना दिया। लेकिन बाद में ये खुद भी जान चुका था कि वो ड्यूएसा एक विच है, तो इसने खुद की जान बचाने की कोशिश की, भागने की कोशिश की, लेकिन ड्यूएसा ने इसको भी पेड़ बना दिया और आज ये दोनों लवर्स पेड़ बने हुए हैं। इसने रेड क्रॉस को अपनी ये स्टोरी सुनाई इस पेड़ ने। अब दोस्तों रेड क्रॉस ने अभी अभी जिस लेडी की जान बचाई है, अभी अभी जिस लड़की की जान बचाई है, कहीं वो ही तो वो विच ड्यूएसा नहीं। जी हाँ, वो वही विच ड्यूएसा थी, लेकिन रेड क्रॉस ने यहाँ पे उस पेड़ की कहानी से कहीं भी अपनी कहानी को रिलेट नहीं किया, कहीं भी उसने अपनी कहानी को इस कहानी से कनेक्ट नहीं किया और वो अपने रास्ते पर, अपनी जर्नी पर आगे बढ़ गया उस लेडी के साथ। आगे की कहानी में क्या होता है, यानी कि कैंटो थ्री की शुरुआत में, इस कैंटो की शुरुआत ही ऊना से होती है। ऊना अपने नाइट रेड क्रॉस को ढूंढ रही है। मैंने आपको बताया था ये अपने नाइट रेड क्रॉस की तलाश में निकली है। तो ये एक पेड़ के नीचे रेस्ट करने को रुक जाती है। फिर क्या होता है, सडनली अचानक इसके सामने एक शेर आ जाता है। वो लायन इस पर हमला करने ही वाला होता है, लेकिन अचानक पता नहीं क्या होता है, वो इसकी इनोसेंस को देखकर मोहित हो जाता है। मतलब वो लायन जो है वो बह जाता है ऊना की इनोसेंस को देखकर, उसकी ब्यूटी को देखकर, और वो लायन इसको किस करने लगता है। फिर वो लायन इस पर अटैक करने की बजाय शांत होकर इसका प्रोटेक्टर बन जाता है और एक कंपेनियन बनकर इसके साथ में इसको फॉलो करने लगता है। मतलब अब इस ऊना को कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो ये लायन इसको प्रोटेक्ट करेगा। अब ऐसे ही आगे चलकर ये ऊना एक लड़की से मिलती है, तो वो लड़की जो है ऊना के साथ में इस शेर को देख करके डर गई और डर कर वहां से भाग जाती है अपनी माँ के पास। तो ऊना उस लड़की का पीछा करते करते उसके घर तक पहुंच जाती है। उन दोनों माँ बेटी से रहने के लिए वो एक जगह मांगती है रात में सोने के लिए, लेकिन वो दोनों माँ बेटी अंदर से दरवाजा नहीं खोल रही थी क्योंकि वो दोनों ऊना के साथ उस शेर को देख करके डरी हुई थी। इसके बाद होना क्या था, उस लायन ने, उस शेर ने ही उन दोनों माँ बेटियों को फोर्स किया कि वो दरवाजा खोलें। मतलब उस शेर ने फोर्सफुली दरवाजा खुलवाया। ठीक है, तो ऊना रात में वहां पर सो गई और सुबह होते ही फिर से अपने रास्ते पर चलने लगी। ऐसे ही अपने रास्ते पर चलते चलते सडनली उसको क्या लगा कि उसने पास ही की पहाड़ी पर, यानी कि पास ही के हिल पर उसने अपने नाइट रेड क्रॉस को देखा। लेकिन दोस्तों असल में ये रेड क्रॉस नहीं था, बल्कि वो जादूगर आर्ची मागो था जिसने रेड क्रॉस का भेस बदल रखा था। ऊना भी उसे पहचान नहीं पाई, बल्कि उसे रेड क्रॉस समझ करके खुशी से पागल हो गई और उसके पास चली गई। अब दोस्तों रेड क्रॉस का भेस बदले हुए आर्ची मागो और ऊना ये दोनों साथ में जर्नी करने लगे। इनके साथ में शेर था, लेकिन रास्ते में इन दोनों को कौन मिलता है? रास्ते में इनको मिलता है सेंसलॉय।
ये सेंसफॉय का भाई था, ये सेंसलॉय। सेंसफॉय कौन? जिसको रेड क्रॉस ने मारा था। तो रास्ते में इन दोनों को ये सेंसलॉय मिल गया और अपने भाई की मौत का, सेंसफॉय की मौत का बदला लेने के लिए इसने इस आर्ची मागो को रेड क्रॉस समझ लिया, क्योंकि ये भेस बदल के तो था ही। तो इसने अपने भाई का बदला लेने के लिए उससे लड़ाई करना शुरू कर दिया। ये आर्ची मागो को मारने ही वाला था, लेकिन आर्ची मागो ने अपना असली रूप उसको दिखा दिया। मतलब उसका असली रूप सामने आ गया कि मैं रेड क्रॉस नहीं हूँ बल्कि आर्ची मागो हूँ, जादूगर। तो अब ये सेंसलॉय करे क्या कि ये तो असली रेड क्रॉस नहीं है, तो इसने इसको छोड़ दिया, लेकिन ऊना को इसने पकड़ लिया और अपने साथ ले गया। इस बीच इस लायन ने भी ऊना को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की, इससे सेंसलॉय से लड़ने लगा, लेकिन सेंसलॉय ने उस शेर को मार दिया जो ऊना को बचाने की कोशिश कर रहा था और ऊना को अपने साथ ले गया। अब दोस्तों ये कहानी तो हो गई यहां तक। अब हमारा असली वाला रेड क्रॉस कहाँ है? असली वाला रेड क्रॉस उस विच डुएसा के साथ में था। तो ये डुएसा असली वाले रेड क्रॉस को अपने साथ में एक वंडरफुल पैलेस में लेके गई। बहुत अच्छी जगह थी, खूबसूरत जगह, वहां लेकर के गई। उस जगह का नाम था दोस्तों हाउस ऑफ प्राइड। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही खूबसूरत जगह थी दोस्तों। तो रेड क्रॉस और डुएसा को लूसीफेरा ने welcome किया। लूसीफेरा उस जगह की क्वीन थी, उस पैलेस की क्वीन थी। ये क्वीन बहुत ही प्राउड थी, बहुत शो ऑफ कर रही थी इनके सामने। इस क्वीन के छह काउंसलर थे और ये छहों के नाम है, ये सेवन डेडली सिंस पर ही इन काउंसलर्स के नाम हैं और इन सब की अपीयरेंस के हिसाब से ही इन सब के नाम थे। अब सडनली दोस्तों वहां पर जहां ये थे वहां पर सेंसफॉय का भाई, सेंसफॉय का एक और भाई है जिसका नाम है सेंस जॉय, ये वहां पर आ जाता है और रेड क्रॉस को देख करके ये अपनी भाई की मौत का बदला रेड क्रॉस से लेना चाहता है। तो ये सेंस जॉय रेड क्रॉस को डुअल के लिए ललकारता है कि आओ मुझसे फाइट करो, इसको चैलेंज करता है कि आओ मुझसे फाइट करो, वन बाय वन बैटल करो। ये देखकर रेड क्रॉस भी लड़ने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन लेकिन क्वीन इन दोनों को मना कर देती है कि तुम दोनों कल सुबह होने का वेट करो, सुबह हम लोग तुम्हारी लड़ाई करवाएंगे। अब जैसे ही सुबह हुई तो ये दोनों नाइट, दोनों जवान एक दूसरे से लड़ने के लिए महल के सामने आ गए और सब लोग, उस महल के सारे लोग उन दोनों को देख रहे थे। दोनों ने आपस में लड़ना शुरू किया और एक दूसरे को खून से लथपथ कर दिया, लेकिन रेड क्रॉस ने सेंस जॉय को पछाड़ दिया और वो सेंस जॉय को मारने ही वाला था कि इसको, सेंस जॉय को डुएसा ने प्रोटेक्ट कर लिया और ये सेंस जॉय को ठीक करने के लिए, उसके घाव भरने के लिए उसे अपने साथ हाउस ऑफ नाइट ले गई। और जब ये वापस आई तो ये क्या देखती है कि रेड क्रॉस वहां से जा चुका था। कैंटो सिक्स की शुरुआत होती है दोस्तों ऊना से। मैंने आपको बताया था इसको सेंस लॉय ने पकड़ रखा है, तो ये सेंस लॉय ऊना से एडवांटेज लेना चाहता है सेक्सुअली। ऊना हेल्प के लिए चिल्लाती है। अब आप ये कह लो कि ये ऊना की किस्मत थी कि इस जंगल में, जिस जंगल में सेंस लॉय इसको पकड़ रखा था, उस जंगल में बहुत सारे वुड गॉड्स थे, मतलब जंगलों के गॉड्स। ये गॉड्स कुछ तो ह्यूमन की शेप में थे, आधे ह्यूमन आधे एनिमल। तो इन वुड गॉड्स ने ऊना की आवाज सुनी, ऊना के चीखने की आवाज सुनी, तो इसकी हेल्प करने के लिए सारे के सारे आ गए। ये देख करके सेंस लॉय वहां से डर कर भाग गया। मतलब बहुत सारे जानवरों को अपने पास आता देख करके सेंस लॉय वहां से भाग गया।
लेकिन वो जानवर ऊना के सामने आकर के झुक गए, जैसे कि वो एक गॉडेस हो, एक कोई देवी हो। तभी वहाँ पर एक नाइट आता है जिसका नाम है सैटरेन। ये वहाँ आया और इसने कसम ली कि ये ऊना को प्रोटेक्ट करेगा और ये ऊना के साथ में रेड क्रॉस को ढूँढने के लिए जर्नी करने लगा। अब रास्ते में इन दोनों को एक ओल्ड मैन मिला, जिसने ये दावा किया कि इसने रेड क्रॉस को मरते हुए देखा है, मतलब रेड क्रॉस को तो मार दिया गया है। ये ओल्ड मैन ने दावा किया कि रेड क्रॉस को तो मार दिया गया है किसी पैगन नाइट ने। तो ये बात सुनकर ये ऊना बेचारी दुखी हो गई, लेकिन ये सैटरेन बोला इसको कि हम लोग बदला लेंगे। इसने उस ओल्ड मैन से पूछा कि अभी ये पैगन नाइट कहाँ मिलेगा, तो ये ओल्ड मैन इन दोनों को पैगन के पास ले गया। एक्चुअली दोस्तों इस ओल्ड मैन को कुछ गलतफहमी हुई थी, तो पैगन और ये सैटरेन आपस में घंटों तक तलवार से लड़ते रहे। इन दोनों की लड़ाई चलती गई और कोई भी नहीं जीता। अब जब ये दोनों लड़ रहे थे, जिस दौरान ये दोनों लड़ रहे थे, तो ऊना इन दोनों को देख करके डर गई और वो वहाँ से चली गई। अब दोस्तों मैंने आपको बताया था कि रेड क्रॉस ने सेंस जॉय के साथ लड़ाई की थी, तो उसके साथ लड़ाई करके वो घायल हो गया था। वो एक सड़क के किनारे आकर बैठकर रेस्ट करने लगा। रेड क्रॉस घायल भी था और रिकवर भी नहीं हो पाया था अब तक। ये डुएसा इसका पीछा करती हुई इसके पास पहुँच गई और इसको एक नदी के किनारे लेटा हुआ पाया। इस रेड क्रॉस ने डुएसा को वापस अपना कंपेनियन बना लिया। अब जब ये दोनों आपस में बात कर रहे थे, रेड क्रॉस और डुएसा, तब इनके पास में एक मॉन्स्टर आया जिसका नाम था ऑर्गोलियो। ये मॉन्स्टर इनके पास आया, इसने क्या किया, डुएसा को तो अपने साथ में ले लिया और रेड क्रॉस को जान से मारने की बजाय इसको अपने महल की काल कोठरी में पटक दिया। तो दोस्तों मैंने आपको पूरी कहानी में नहीं बताया, लेकिन अभी बता रहा हूं कि रेड क्रॉस के साथ इसका बोना सर्वेंट जो था, शुरुआत में ही मैंने आपको बताया था, वो अभी भी इसके साथ है। तो उसने किसी तरह से उस काल कोठरी से बचने की कोशिश की, बच निकलने की कोशिश की और भागकर सड़क पर आ गया। वहाँ सड़क पर इसको ऊना मिली। इस सर्वेंट ने ऊना को बताया कि रेड क्रॉस को काल कोठरी में पटक रखा है, जेल में बंद करके रखा गया है। तो ये सुनकर के ऊना फिर से बेहोश होने वाली थी, लेकिन कैसे ना कैसे इसने खुद को संभाला। इस सर्वेंट ने ऊना को सब कुछ बताया कि किस तरह से जादूगर आर्चीमागो ने इन दोनों को, रेड क्रॉस को और ऊना को अपनी चाल खेल करके अलग करवाया। तो अब ऊना रेड क्रॉस को बचाने के लिए उस मॉन्स्टर के किले की तरफ जाती है। तो रास्ते में उसको कौन मिलता है? एक शानदार आर्मर पहना हुआ एक नाइट, जिसकी शील्ड पर प्योर डायमंड लगे हुए थे, जो सूरज की रोशनी में चमक रहे थे। ये नाइट दोस्तों कोई और नहीं, इस कहानी का मेन हीरो किंग आर्थर है, जो कि अपने एक आदमी के साथ ट्रेवल कर रहा था और उसने ऊना को परेशान देखा तो इसने ऊना के परेशान होने का रीजन पूछा। ऊना ने अपनी पूरी स्टोरी किंग आर्थर को बताई कि ऊना के दो पेरेंट्स हैं, किंग और क्वीन, जिनको फ्री करवाने के लिए और एक ड्रैगन से लड़ने के लिए रेड क्रॉस को एक टास्क मिला था फेयरी क्वीन से, मतलब कि ग्लोरियाना से। तो उसी टास्क को पूरा करते करते रेड क्रॉस को अभी एक मॉन्स्टर ने पकड़ लिया है और अभी ये ऊना अपने रेड क्रॉस को बचाने जा रही है उस मॉन्स्टर के पास। तो किंग आर्थर ने इससे वादा किया कि मैं रेड क्रॉस को फ्री करवाऊंगा और उस जायंट से, उस मॉन्स्टर से लड़ाई करूंगा। अब दोस्तों किंग आर्थर उस जायंट के, उस मॉन्स्टर के किले के गेट पर जाते हैं और वहां जाकर के हॉर्न बजाते हैं उस मॉन्स्टर को बुलाने के लिए। जब उस मॉन्स्टर से किंग आर्थर की लड़ाई होती है तो उस लड़ाई में एक आर्थर के साथ जो बंदा था, इनका सर्वेंट, वो मर जाता है। इस पर किंग आर्थर को आता है गुस्सा और वो उस मॉन्स्टर का सिर काट देते हैं और इसी के साथ किंग आर्थर लड़ाई जीत जाते हैं। अब ये सब देख करके ऊना भागकर कालकोठरी में अपने नाइट रेड क्रॉस के पास जाती है, जहां रेड क्रॉस लेटा हुआ है और बस मरने ही वाला होता है। तो किंग आर्थर और ऊना उसकी जान बचाते हैं और वो दोनों उसको कालकोठरी से बाहर लाते हैं। अब आप ये पूछोगे डुएसा का क्या हुआ? तो दोस्तों किंग आर्थर डुएसा को पकड़ लेते हैं और रेड क्रॉस के सामने लाते हैं और उसके कपड़े उतारते हैं और बताते हैं कि डुएसा असल में एक विच है, एक चुड़ैल है, और डुएसा पर भी प्रेशर डालते हैं कि वो बताए रेड क्रॉस को कि वो एक चुड़ैल है। इसके बाद डुएसा को तो वो जंगलों में छोड़ करके चले जाते हैं अपनी आगे की जर्नी। दोस्तों उस मॉन्स्टर ऑर्गोलियो को मारने के बाद में, उससे लड़ाई लड़ने के बाद, उसको मारने के बाद में आर्थर, रेड क्रॉस और ऊना तीनों जने उस मॉन्स्टर के किले में रेस्ट करने लगे। तब इस ऊना ने किंग आर्थर से पूछा कि आप अपना नाम तो बताइए, अपने बारे में कुछ बताइए, आप कौन हैं, क्यों हम लोगों की इतनी मदद की, आपका वंश क्या है, आप किस वंश से हैं। लेकिन ये सवाल पूछकर किंग आर्थर को हर्ट कर दिया ऊना ने। क्यों? क्योंकि किंग आर्थर को खुद ही नहीं मालूम था कि उनके पेरेंट्स कौन थे। आर्थर इंग्लैंड की वेल्स नाम की जगह पर बड़े हुए और एक मैजिशियन मर्लिन ने इनको पढ़ाया। ऊना ने फिर किंग आर्थर से पूछा कि आपका इस फेरी लैंड में कैसे आना हुआ? तो दोस्तों किंग आर्थर ने उसको बताया कि किंग आर्थर एक मेड को पसंद करते हैं और वो मेड क्वीन ऑफ फेयरीज है। उसी की तलाश में नौ महीने से यहां पर फेरी लैंड में किंग आर्थर घूम रहे हैं। रेड क्रॉस और ऊना ने किंग आर्थर को सिंपैथी दी, लेकिन अब बहुत हो गई बातें, अब इन लोगों को आगे बढ़ना होगा ऊना के माँ बाप की तलाश में। तो रेड क्रॉस और ऊना ने किंग आर्थर को गुड बाय किया। अब ये दोनों रेड क्रॉस और ऊना ऊना के किंगडम की तरफ बढ़े, लेकिन यहां पे ऊना बड़ी परेशान थी रेड क्रॉस की हालत को देखकर, क्योंकि रेड क्रॉस अभी बहुत वीक हो गया था और वो कैसे उस ड्रैगन से लड़ेगा और ऊना के पेरेंट्स को छुड़वाएगा। सडनली इन दोनों ने क्या देखा कि एक नाइट भागता हुआ इनके पास आ रहा था। उसका नाम ये था, उस नाइट का नाम। वो एक बहुत ही टेरिबल आदमी डिस्पेयर से बचता हुआ भागता भागता यहां आया है। उस डिस्पेयर ने इस आदमी के दोस्त को मार दिया। अब रेड क्रॉस बहुत ही उतावला है इस डिस्पेयर को चैलेंज करने के लिए। तो ये आदमी रेड क्रॉस को डिस्पेयर की गुफा में लेकर के गया। दोस्तों डिस्पेयर एक ग्लूमी ओल्ड मैन था। रेड क्रॉस उससे लड़ना चाहता था, लेकिन ये ओल्ड मैन एकदम शांत था। इस ओल्ड मैन को, इस ग्लूमी ओल्ड मैन डिस्पेयर को रेड क्रॉस की कमजोरियां मालूम थी, तो इसने रेड क्रॉस को उकसाया कि रेड क्रॉस खुद को ही मार ले। लेकिन ऊना ने रेड क्रॉस को रोकने की कोशिश की और वो उसे उस गुफा से बाहर खींचने लगी। दोस्तों रेड क्रॉस अब बहुत ही वीक हो चुका था ऊना समझ चुकी थी कि अब इन लोगों को अर्जेंट हेल्प की जरूरत है। तो ऊना अपने साथ में रेड क्रॉस को हाउस ऑफ हॉलीनेस ले गई, रेड क्रॉस को उसके घावों से रिकवर करने के लिए। तो यहां पर जाने के बाद में रेड क्रॉस वापस से रिकवर हुआ और उसे ट्रू रिलीजन के बारे में कुछ नॉलेज मिली। मतलब कुल मिलाकर रेड क्रॉस फिर से ठीक होने लगा। तो अब फिर से ठीक होकर ऊना और रेड क्रॉस दोनों जने फाइनली ऊना के किंगडम की तरफ पहुंचे। अब जिस ड्रैगन ने ऊना के पेरेंट्स को पकड़ करके रखा था, रेड क्रॉस की उस ड्रैगन के साथ लड़ाई हुई। किंगडम वाले डरे हुए थे उस ड्रैगन से, उस ड्रैगन के आतंक से। तो रेड क्रॉस की इस ड्रैगन के साथ लड़ाई हुई। लड़ाई में ऑलमोस्ट उस ड्रैगन ने रेड क्रॉस को मार ही दिया था, लेकिन रेड क्रॉस ने कैसे ना कैसे मैनेज करके वो लड़ाई जीत ही ली और उस ड्रैगन को मार डाला। जब से उस ड्रैगन ने इस किंगडम में आतंक रखा था, मतलब डर फैला रखा था, तब से किंगडम वासियों ने कोई भी सेलिब्रेशन नहीं मनाया था। लेकिन अब इतने समय बाद रेड क्रॉस ने जब ऊना के पेरेंट्स को छुड़वा लिया है, कुछ इस तरह से इन लोगों ने इस बात को सेलिब्रेट किया कि रेड क्रॉस और ऊना की ये आपस में एंगेजमेंट करवाने वाले थे। लेकिन तभी अचानक यहां पर एक मैसेंजर आया डुएसा की तरफ से। डुएसा दोस्तों वो विच, उसने दावा किया कि रेड क्रॉस ने ऑलरेडी उसके साथ एंगेजमेंट कर ली है। लेकिन इस रेड क्रॉस ने सबको बताया कि उस डुएसा ने मुझे ट्रिक किया था, वो एक विच थी और मैं बह गया था। तो सबने रेड क्रॉस की बात मान ली। और दोस्तों ये मैसेंजर पता है कौन है? ये जो मैसेंजर आया है ड्यूसा की तरफ से, ये वो जादूगर आर्चिमागो है जो भेस बदल करके एक मैसेंजर बन के आया है। अब किसी भी बात की परवाह किए बिना इस सेलिब्रेशन को आगे बढ़ाया गया। लेकिन जब ये सेलिब्रेशन चल रहा था तो रेड क्रॉस वहां से चला गया, क्योंकि अभी उसे ऊना से शादी नहीं करनी थी, वो ऊना से शादी नहीं कर सकता, क्योंकि अभी रेड क्रॉस को छह सालों तक Faerie Queene को सर्व करना है। मतलब आने वाले छह सालों तक वो Faerie Queene के लिए काम करेगा। और ऊना के पेरेंट्स इस बात के लिए मान गए कि तुम छह साल बाद वापस आकर के हमारी बेटी से शादी कर लेना। इसके बाद रेड क्रॉस वहां से चला गया और इसी के साथ दोस्तों बुक फर्स्ट खत्म होती है।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये पोएम समझ में आई होगी दोस्तों, बुक फर्स्ट समझ में आई होगी। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।